नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. और आज के इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ Patanjali Amlaswaras के बारे में पूरी जानकारी। इसका सेवन आपको किस तरह से करना है और यह आपके शरीर के लिए किस तरह से फ़ायदेमंद होता है, तो आइए जानते हैं। तो ये है पतंजलि द्वारा निर्मित आंवला स्वरस। यहाँ पर लिखा भी है Amlajuice, जो कि पूरी तरह से आंवला से बना हुआ है। Patanjali Amlaswaras की कीमत है एक सौ दस रुपये और इसकी जो नेट क्वांटिटी है ये है एक लीटर। इसे आप किसी भी पतंजलि मेडिकल स्टोर से परचेस कर सकते हैं। यदि आप इसे ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो इसका लिंक भी मैंने दे रखा है, आप इसे ऑनलाइन से भी परचेस कर सकते हैं। बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में, तो यहाँ पर भी इसके डोजेस की जानकारी दे रखी है। Take 15 to 25 M L in twice a day with equal amount of water, यानी कि आप इसे 15 से 25 एम एल दिन में दो बार पानी के साथ समान मात्रा में मिलाकर इसका उपयोग कर सकते हैं। तो आइए अब हम जान लेते हैं आंवला स्वरस को पीने के फ़ायदे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आंवला हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि आंवला में भरपूर मात्रा में Vitaminc पाया जाता है। इसके अलावा आंवला में ऐसे कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। आंवला स्वरस का सेवन करने से आपके शरीर में प्रोटीन का स्तर अधिक होता है और नाइट्रोजन संतुलित रहता है, जिससे कि आपका फैट कम होता है और वज़न घटाने में मदद मिलती है। Amlajuice का सेवन करने से आपका खून साफ होता है और इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स के कारण आपकी त्वचा की रंगत भी निखरती है। Amlajuice का सेवन पेट से संबंधित परेशानी को दूर करने में भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, जैसे कि पेट में बार-बार गैस बनना, खट्टी डकारें आना, खराब पाचन, कब्जियत आदि को यह दूर करने में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। यदि आप इस तरह की समस्या से परेशान हैं तो ऐसे में आप Patanjali Amlaswaras का सेवन कर सकते हैं। इसका सेवन करने से आपको बहुत ही जल्दी और बहुत ही ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। Amlajuice आंखों से संबंधित विकार को दूर करने में भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। जिन लोगों को आंखों में हमेशा लालिमा बनी रहती है, आंखों में जलन, खुजली या लगातार आंखों से पानी बहते रहता है, तो ऐसे लोगों को Amlajuice का सेवन करना चाहिए, क्योंकि Amlajuice में मौजूद पोषक तत्व के कारण आपकी आंखों की रोशनी भी तेज होती है और आपकी आंखों में मौजूद विकार भी दूर होते हैं। Amlajuice शरीर में हीमोग्लोबिन को बढ़ाने का भी काम करता है। जिन लोगों को खून की कमी या एनीमिया हो जाता है तो ऐसे में भी Amlajuice का सेवन करना आपके लिए लाभदायक हो सकता है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि Amlajuice का सेवन करने से मोटापा कम होता है, क्योंकि यह मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देता है, जिससे कि आपका वज़न संतुलित रहता है और आपको वज़न कम करने में भी मदद मिलती है।
Amlajuice त्वचा के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जिन लोगों की त्वचा पर बहुत ही ज़्यादा दाग धब्बे होते हैं, ऐसे लोगों को Amlajuice का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में Vitaminc पाया जाता है, जो कि त्वचा को चमकदार बनाए रखता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आंवला बालों की हेल्थ को बहुत ही ज़्यादा प्रमोट करता है, इसीलिए कई सारे शैम्पू और ऑयल्स में आंवला को ऐड किया ही जाता है। जिस तरह से शैम्पू और ऑयल बाहरी तौर पर हमारे बालों को खूबसूरत बनाते हैं, ठीक उसी तरह से यदि आप Amlajuice का सेवन करेंगे तो यह भी बालों की लंबाई को तेज़ी से बढ़ाएगा और बालों को जड़ों से मजबूत बनाएगा। जिनके बाल बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से झड़ रहे हैं और बालों के सफ़ेद होने की समस्या बहुत ही ज़्यादा है, तो ऐसे में आप Amlajuice का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि Amlajuice का सेवन आपके ब्लड फंक्शन को इम्प्रूव करता है और बालों को उचित मात्रा में पोषण प्रदान करता है, जिससे कि आपके बाल काले होने लगते हैं और बालों के झड़ने की समस्या भी कम हो जाती है। Amlajuice का सेवन करने के दौरान इस बात का विशेष ध्यान रखें, यदि आप डायबिटीज़ और हार्ट पेशेंट हैं तो ऐसे में आप Amlajuice का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, इसी के बाद आप Amlajuice का सेवन करें। Patanjali Amlajuice के बारे में यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली सेहत से जुड़ी ऐसी ही जानकारी हमेशा और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।